जी हाँ, नमस्कार मित्रों, इकोनॉमी में कुछ नए शब्द चर्चा में आ गए। ये जो हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र साहब हैं, उनका ये कहना है कि ये जो तुम आम आदमी हो जिनके पास पैसा कम है, फाइनेंशियल मार्केट की समझ कम है, तो तुम लोगों ने ये call option, put option, derivative, future option market में नहीं आना चाहिए। इन अदर वर्ड्स, ये जो फ्यूचर ऑप्शन मार्केट का Satchetisation या डेमोक्रेटाइजेशन हो रहा है, ये सब नहीं होना चाहिए। इस पर पुनः विचार की ज़रूरत है। तो हम इसे समझते हैं। समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि 2024 की जो यूपीएससी प्रीलिम हुई, जिसके अंदर 100 सवाल जीएस के थे, उसमें से 5 सवाल ऐसे सब फाइनेंशियल मार्केट इंस्ट्रूमेंट के ही थे। 5 आउट ऑफ 100, चाहे यूएस ट्रेजरी बॉन्ड का पूछा, कॉर्पोरेट बॉन्ड का पूछा, ईटीएफ का पूछा, सीबीएलओ पूछा या स्टॉक एक्सचेंज डेट प्लेटफॉर्म। तो खुजली मची इसके पहले साल में भी पूछा था, पर तभी करीब 2-3 सवाल आ रहे थे। इस बार हद मचा दी 5 सवाल। तो ऑफकोर्स हमें ज़्यादा ध्यान से इसको देखना है। पुराने पेपर टॉपिक वाइज, चाहे प्रीलिम के, mains के हो, इंडिया ईयर बुक समरी हो, सब कुछ फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। Link is in the description. खैर अभी मेन बात पे आते हैं। आज के सेशन में हमको पढ़ना है फ्यूचर ऑप्शन क्या है, इक्विटी और Derivatives में क्या डिफरेंस है, Call Option Put Option क्या होता है, Derivatives को क्यों रिस्की माना जाता है, क्यों 10 में से 9 लोग इसमें पैसा लूज करते हैं, ऐसा से अभी बोल रहा है, Satchetisation क्या है, क्यों इकोनॉमिक, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर इसकी मना कर रहे हैं, deepening of the capital market क्या होता है, and lastly conclusion for mains. तो एक एक करके इन सारे टॉपिक्स को हम समझेंगे। स्टार्टिंग फर्स्ट ऑफ ऑल की इक्विटी और डेरिवेटिव में क्या अंतर है। बहुत सालों पहले फाल्गुनी पाठक ने एक गाना बनाया था, मैंने पायल जो छनकाई, जिसको 400 मिलियन से ज़्यादा व्यू आए, तो उसको हम कहें ओरिजिनल एसेट है वो। उसके अंदर से ये नेहा कक्कड़ ने बेकार सा रिमिक्स बनाया, तो उसको हम क्या कहेंगे, डेरिवेटिव है। क्योंकि अगर मूल गाना नहीं होता तो ये रिमिक्स का उत्पन्न ही नहीं होता, अस्तित्व ही नहीं आता। यानी कि ये खुद से पैदा नहीं हुई है, ये व्युत्पन्न हुई है। It has derived its value और what ever music और lyrics out of the original asset. अब इसी तर्ज पे तो आप समझो, जो अंडरलाइंग एसेट है, सपोज एक एरोप्लेन है और उसका आपने प्लेन का टिकट खरीदा, इंडिया से आप रशिया जा रहे हैं, ट्रैवल इंश्योरेंस खरीदा, तो ये क्या हुआ, ये टिकट और ट्रैवल इंश्योरेंस उसको आप एक प्रकार से डेरिवेटिव समझ सकते हैं। क्योंकि अगर ओरिजिनल प्लेन ही नहीं होता तो ये टिकट और ट्रैवल इंश्योरेंस की बात ही नहीं आती, तो ये क्या हुआ, डेरिवेटिव। अब इसको और आगे बढ़ाते हैं। ये जो प्लेन है, जो मान लीजिए मुंबई में खड़ा है, जिसको मैं कह रहा हूँ ये एयर इंडिया कंपनी की एसेट है, 40 लाख डॉलर का ये है, तो ये हुई एसेट। मैं इसका टिकट खरीदूं कि मुझे ये वाली तारीख पे, मान लीजिए 1 जुलाई को मुंबई से मॉस्को पहुंचा दो, 400 डॉलर की टिकट आएगी, तो ये क्या हुआ, फ्यूचर। तीसरा, मैं इंश्योरेंस कंपनी के पास जाऊं कि मैं इंडिया, इंडिया से जो मॉस्को जा रहा हूं और रशिया यूक्रेन वॉर चल रहा है, मुझे डर है मेरी प्लेन क्रैश ना हो जाए एक्स वाई जेड, तो मेरा ट्रैवल इंश्योरेंस कर दो और उसके लिए मैं आपको पचास डॉलर देता हूँ और सामने मैं मर जाऊँ, मेरी फैमिली को इतना देना, मेरा सामान गुम हो जाए इतना देना वगैरह।
सपोज ऐसा कुछ करें तो वो क्या हुआ, वो हुआ option. Now I would suggest all of you to pause the video और तीन चीज़ दिमाग में उतारो, एक है एसेट, दूसरा है फ्यूचर और तीसरा है ऑप्शन। और ये कैसे असल में काम करेगा अभी आगे हम देखेंगे। Okay, let's move on. हाँ, तो एसेट क्या था, एरोप्लेन। अब हम शेयर मार्केट में आते हैं, तो कोई कंपनी का शेयर है या इक्विटी है जैसे अदानी, तो वो क्या हुई, वो हुई एसेट। किसके लिए, जिसने उसमें पैसा इन्वेस्ट किया, मेरे आपके लिए। उसका फ्यूचर में क्या होगा, किधर जाएगा वो, मुंबई से मॉस्को, वो हुआ फ्यूचर। और मेरा उसके अंदर लॉस नहीं हो जाए तो मैं इंश्योरेंस खरीदूं, तो वो हुए call option and put option. ये क्या शब्द हैं, एक एक करके समझे, पर पहले अभी सिर्फ इतना समझो कि ये एसेट थी और सामने ये जो future call option put option ये सब हुआ, ये क्या है, Derivatives है। क्योंकि उनकी कीमत या अहमियत कब होगी, जब नीचे ये प्लेन होगा तभी टिकट और ट्रैवल इंश्योरेंस की बात होगी, जब नीचे इक्विटी होगी तभी उसके ऊपर फ्यूचर Call Option ये सब की बात होगी। लेटेस्ट प्रीलिम में जो पांच सवाल फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के कुछ आए, उसमें ये पूछा था लेफ्ट हैंड साइड पे, वो आप देखना, उसी के साथ मिलता जुलता मैंने राइट हैंड साइड पर एक मॉक बनाया है, इसको आप देखो। पहले तो वीडियो पॉज करके सुकून से आप इसको देखो, मैं पांच गिनूंगा, five four three two one, welcome back. तो यहाँ प्रश्न क्या है कि ये डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट कौन कौन से, equity, future and call option. अब समझो क्लासिफिकेशन कैसे होगा, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स, वित्तीय साधन, कागज का टुकड़ा है आपके पास है, कोई आपको किसी समय कुछ पैसा देगा। ऐसे कागज के टुकड़े तीन जात के होते हैं। एक तो होते हैं इक्विटीज, जैसे कंपनियों के शेयर्स। दूसरे होते हैं डेट, उधारी में जो पैसा लाया और उसके सामने कुछ बॉन्ड इशू किया, कमर्शियल बिल पेपर इशू किए वगैरह। ये जो डेट है उसके भी क्लासीफाई कर सकते हैं शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म पर, अभी उसको जटिल नहीं करते, उसको रखो। तो एक हुआ इक्विटी या शेयर्स, दूसरा हुआ डेट या बॉन्ड्स, और तीसरा हुआ Derivatives, व्युत्पन्न, रिमिक्स जो हुआ। जैसे अभी हमने देखा ये फ्यूचर ऑप्शन बन सकता है, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड या करेंसी स्वैप या इंटरेस्ट रेट स्वैप बन सकते हैं, पार्टिसिपेटरी नोट्स बन सकते हैं, और भी साधन होते हैं, मॉर्गेज बैक सिक्योरिटी वगैरह। सबको हम नहीं पढ़ेंगे, आज हम सिर्फ पढ़ने आए हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन। तो ये सब Derivatives हैं। तो अब जो पिछला प्रश्न था उसको वापस पॉज करके आप देखना कि इनमें से कितने डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट्स हैं। ओके, सो Derivatives हमने देखे। तो फ्यूचर ऑप्शन क्या है हमने देखा, इक्विटी और Derivatives क्या है हमने देखा। अब आगे बढ़ते हैं कि ये Call Option और Put-Option ये क्या चीज़ है। देखिए, सबको रातों रात लखपति बन जाना है, आपकी इच्छा मुझे एक लाख रुपए कमाने हैं और इन्वेस्ट करने के लिए मेरे पास सिर्फ एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ हैं, तो आप शेयर बाजार में लगाओगे दाव तो क्या होना चाहिए, आपको एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का आपने दाव लगाया, उस पर सेवनटीन परसेंट आपको अगर रिटर्न मिलेगा या मुनाफा होगा तभी वो एटी फाइव का एक लाख होगा। पर कोई गरीब आदमी है, लोअर मिडिल क्लास है, जिसके पास सिर्फ बारह हज़ार रुपये हैं और उसको भी नहीं नहीं मुझे भी लाख रुपए कमाना है और अब भी के अभी, तो उसे कितना रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट निकालना पड़ेगा, सेवन हंड्रेड थर्टी थ्री परसेंट। बारह हज़ार इन्वेस्ट करे और ऐसा वो दाव लगे कि वो जो भी शेयर था, बॉन्ड था, कुछ था, वो चढ़ के सेवन थर्टी थ्री परसेंट ऊपर जाए, तब जाके उसको बारह हज़ार का लाख बन सकता है। अब ये नॉर्मल इक्विटीज़ या शेयर में होना मुश्किल है, क्योंकि मुश्किल से तो सात टका दस बारह टका चढ़ता है। अगर आपको ऐसे खेल खेलने हैं कि भाई मेरा तो बारह हज़ार का सीधा लाख रुपए हो जाए, यानी seven thirty three percent return on investment बने, तो ऐसा रातों रात लखपति तो क्या हो सकता है, future option, call option, put option, ये सब गेम के अंदर हो सकते हैं। तो ये जो गरीब लोग या लोअर मिडिल क्लास लोग हैं जिनको जल्दी से अपना पैसा डबल ट्रिपल कुछ करना है, तो ये आजकल फिनफ्लुएंसर, मतलब वो यूट्यूब के इन्फ्लुएंसर, वो इनको बोतल में उतारते हैं कि देखो मेरा दो हफ्ते का फ्यूचर ऑप्शन का ट्रेडिंग कोर्स खरीद लो और तुम्हारा ये काम हो जाएगा, या मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करो जिसके अंदर ये आपको सब मैं फ्री टिप्स दूंगा और ये काम हो जाएगा। अब हम समझते हैं असल में ये चलता कैसे, ये Call Option या Put Option, ये सब चीज़ें क्या हैं। मान लीजिए आज एक जून 2024 इलेक्शन का रिजल्ट आया नहीं है, वो चार जून को आने वाला है। और आज अगर अदानी का शेयर का भाव चला है तीन हज़ार इक्विटी या शेयर, और मेरा ये प्रिडिक्शन हो एक जून को कि जो चार जून को रिजल्ट आएगा उसमें मोदी जी चार सौ पार हो जाएंगे और उनकी सरकार आएगी तो अदानी को बहुत सारे एयरपोर्ट और ये सब कॉन्टैक्ट मिल जाएंगे, बहुत प्रॉफिट करेगा और इसकी कंपनी का शेयर चढ़ के थ्री थाउजेंड का थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो जाना चाहिए, ऐसा मेरा अनुमान है। तो अभी मैं एक सट्टा लगाऊं जाके रवीश कुमार के साथ कि चलो सट्टा खेलते हैं, तो उसे हम करेंगे Call Option. तो यहाँ पर मैं Call Option का बायर बनूंगा और मैं ये आगाही कर रहा हूँ, मैं ये सट्टा मार रहा हूँ कि ये चार तारीख तक चढ़ के तीन हज़ार का तीन हज़ार पाँच सौ हो जाएगा और रवीश जी बोल रहे हैं नहीं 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 होगा, तो वो Call Option सेलर बनेंगे, मैं Call Option बायर बनूंगा और मैं उनको सिक्सटी रुपये दूंगा एक प्रकार से लॉटरी टिकट खरीदने का, या मैं कहूँ प्रीमियम। और सामने वो प्रॉमिस करेंगे कि अच्छा तुम्हारी अगर ये जो भविष्यवाणी है सच साबित हुई तो मैं तुमको पाँच सौ रुपये दूंगा। अब आप परसेंटेज निकालो कि मैं सिक्सटी इन्वेस्ट कर रहा हूँ और अगर मेरा सट्टा सही लग गया तो पाँच सौ रुपये मैं कमाऊंगा, यानी सेवन थर्टी थ्री परसेंट ग्रोथ हो जाएगा। बारह हज़ार में लगाऊंगा तो एक लाख रुपये हो जाएगा, वो जो गेम चल रहा है। लेकिन यहाँ पर रिस्क भी है। रिस्क क्या है कि अगर मेरा प्रिडिक्शन गलत हो, जो कि गलत हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं चार जून को मोदी सरकार को 400 पार नहीं हो पाया और उसके चलते शेयर बाजार काफ़ी गिरा, तो अदानी का शेयर जो 3000 का था वो 2900 का हो गया, तो मेरा प्रिडिक्शन गलत हुआ। तो इस केस में क्या होगा, मैंने जो ये प्रीमियम दिया था कॉल सेलर रवीश कुमार को, वो डिलीट हो जाएगा, वो चला जाए, वो उनको मिल जाएगा। और उन्होंने मुझे प्रॉमिस किया था कि तुम जीतोगे तो मैं 500 दूंगा, तो वो तो मुझे मिलेगा नहीं। यानी आप समझो मैंने इन्वेस्ट किया सिक्सटी रुपीज़ और मेरा लॉस क्या हुआ सिक्सटी रुपीज़, सारा पैसा उनने ले लिया, तो मेरा लॉस परसेंटेज में कितना है, हंड्रेड परसेंटेज। तब आप समझिए प्रॉफिट सेवन हंड्रेड परसेंट हो सकता था, लेकिन लॉस भी हंड्रेड परसेंट होता है, क्योंकि हाई रिस्क तो हाई रिवॉर्ड ये गेम चलेगा। तो Call-Option अगर मैं ऐसा कुछ खरीदता तो मेरा मैक्सिमम लॉस ऐसा हो जाता कि हंड्रेड परसेंट। अब आप कहे तो अपन तुम शेयर भी तो खरीद सकते थे ना, शेयर खरीदता तो क्या तीन हज़ार रुपये का शेयर खरीदो और वो अगर गिर भी जाए दो हज़ार नौ सौ का हो गया था, तो इक्विटी या शेयर में भी लॉस होता, पर वो तो हार्डली थ्री परसेंट है, जबकि Call-Option खरीदा तो हंड्रेड परसेंट लॉस है। इसलिए ये जो नॉर्मल शेयर या इक्विटी के मुकाबले फ्यूचर ऑप्शन इनको ज़्यादा रिस्की क्यों माना जाता है, क्योंकि इधर थोड़ा गिरेगा थ्री परसेंट तो ये गिरेगा हंड्रेड परसेंट, इसलिए तकलीफ हो जाती है। दूसरा, अदानी का शेयर मान लीजिए मैंने तीन हज़ार में खरीदा और वो गिर के टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड हुआ, तो मेरा लॉस कितना है three point thirty three percent चार जून को। लेकिन बाद में भाई मार्केट संभल के ऊपर भी तो उठ गया ना, तो पच्चीस जून को आप देखो तो ये अदानी का शेयर तीन हज़ार एक सौ रुपये का हो गया वापस। तो अब तो मैं प्रॉफिट में हूँ थ्री परसेंट, क्योंकि मैंने तीन हज़ार में खरीदा था और उसके ऊपर ये वापस ऊपर आ गया। हाँ, तो मैं आपको बता रहा था कि इक्विटी या सीधा शेयर हम लोग खरीदते तो उसमें टेम्पररी लॉस थ्री परसेंट का होता, लेकिन बाद में शेयर तो ऊपर चढ़ गया ना, तो वापस प्रॉफिट भी थ्री परसेंट हो सकता था पच्चीस जून को। लेकिन ऑप्शन तो क्या लॉटरी टिकट जैसा है, मेरा दाव उस दिन सही नहीं लगा तो मेरा हंड्रेड परसेंट पैसा गया, फिर बाद में वो चढ़ जाए पच्चीस तारीख को तो भी मेरा हंड्रेड परसेंट पैसा गया ही है, क्योंकि मेरा प्रिडिक्शन क्या था चार तारीख को चढ़ेगा, जो नहीं हुआ। तो इसलिए इक्विटी के मुकाबले ये options, call option, put option, ये ज़्यादा जोखिम वाले हैं। तो आप समझो, प्रश्न में अगर पूछूं कि क्या आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो वो पूरा डीमैट अकाउंट आपका जीरो हो जाए, आपका लॉस हंड्रेड परसेंट हो जाए, क्या ऐसा संभव है? तो अगर आप शेयर या इक्विटी खरीदते हैं या म्यूचुअल फंड द्वारा इन्वेस्ट करते हैं तो इट इज़ वेरी अनलाइकली, क्योंकि कोई भी जानी मानी कंपनी तो ऐसा तो नहीं हुआ तीन हज़ार का शेयर जीरो रुपये का हो जाएगा। लेकिन जब आप ये future call option put option में खेलते हैं तो यस इट इज़ पॉसिबल कि आपका अकाउंट जीरो हो जाए, आपका सब हंड्रेड परसेंट लॉस हो जाए, इट इज़ पॉसिबल. तो F&O क्या है, future option, equity versus derivative क्या है हमने समझा, call option, put option. Put option अभी मैं आगे आपको बताऊं। जो लोग 2025 की प्रीलिम और mains को टारगेट कर रहे हैं तो पहला फिफ्टीन मंथ्स का dedicated course, prelim mains, C SAT, mains test series, सब कुछ twenty four thousand nine hundred ninety nine. और इसको भी आप ज्वाइन करें क्योंकि इसमें टेन परसेंट प्राइस हाइक होगी शायद तीस तारीख से। तो निर्णय आपको लेने हैं, आप जल्दी लीजिए, क्योंकि जितना जल्दी पढ़ाई करेंगे सिलेबस रिवीजन के लिए आपको ज़्यादा समय मिले। Put-Option में क्या है कि जब आपको लगे कि नीचे जाने वाला है तब आप उसका सट्टा खेलेंगे। कि मान लीजिए एक जून को सन टीवी जो कि डीएमके के किसी मंत्री के रिश्तेदार की वो चैनल है, उसका छः सौ रुपये का शेयर भाव चल रहा हो और मेरा प्रिडिक्शन हो कि चार तारीख को ऐसा होगा कि ये भाव ऊपर नहीं जाएगा, ये नीचे गिर जाएगा, क्योंकि मोदी जी की सरकार आएगी चार सौ पार और ये डीएमके और ये तो अपोजिशन वाले हैं, तो इनके ऊपर जो भी मेरे रैंडम तुक्के चलते हो कि इन पे टैक्स की नोटिस जाएगी या इन पे सख्ती की जाएगी वगैरह वगैरह। तो यानी मेरा प्रिडिक्शन क्या है कि ये गिरेगा, सन टीवी गिरेगा चार तारीख को। लेकिन रवीश कुमार कहे नहीं ऐसा नहीं होगा। तो इस केस में हम क्या करेंगे, Call Option नहीं खेलेंगे, Put Option खेलेंगे, क्योंकि हम ऐसा सट्टा खेलने वाले हैं कि जहां हमें ऐसा लगता है कि भाव नीचे गिरेगा। So when you think the price is going to fall, तो उधर Call Option नहीं Put Option वाले गेम आते कि मैं इनको रवि जी को बोलूँ देखो मैं आपको सिक्सटी रुपी प्रीमियम देता हूँ और आपसे Put Option बाय करता हूँ, I am the buyer. और अगर मेरा ये आगाही भविष्यवाणी सच साबित हुई कि सन टीवी का भाव सिक्स हंड्रेड से फोर हंड्रेड गया चार तारीख को, तो आपने मुझे टू हंड्रेड रुपी देना है। तो यहाँ पर भी आप देखो मेरा दाव अगर सही लगे तो two thirty three percent growth हो सकता था। तो ऐसा Call Option Put Option होता है। Put Option में भी स्वाभाविक है ये वाला दाव भी गलत लगे तो मेरा इधर भी सिक्सटी रुपी इन्वेस्ट किया, सिक्सटी रुपी लॉस हुआ तो मेरा लॉस हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। इस पर सेबी का क्या कहना है, ये जो भी फ्यूचर और ऑप्शन मार्केट है वहाँ पर अगर दस खिलाड़ी खेलते हैं तो उसमें से नौ लोग का लॉस होता है। Eighty four percent of them are man और उसमें सेवेंटी फाइव परसेंट ऐसे हैं जो चालीस साल के नीचे हैं, क्योंकि यही लोग यूट्यूब देखकर, इंस्टाग्राम रील देखकर ये सब दो नंबर के जो finfluencers होते हैं उनकी जाल में फंस जाते हैं और उनको असल में एक्सपीरियंस है, समझ नहीं है मार्केट की। तो ये जो आ रहे हैं ये दस में से नौ लोग बस अपनी जेब कटवाने के लिए आ रहे हैं। अब आपको प्रश्न है कि ऐसा जुआ अलाउ ही क्यों किया, वाई इज दिस अलाउड? देखिए ये जो फ्यूचर ऑप्शन इंस्ट्रूमेंट है वो आम आदमियों के लिए नहीं बने। उसका ऑब्जेक्टिव ये है कि सपोज आम आदमियों ने टाटा म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट किया, टाटा म्यूचुअल फंड आपका पैसा फिर अदानी, टीसीएस, एयरटेल वगैरह में इन्वेस्ट कर रहा है। अब टाटा म्यूचुअल फंड को डर लगता हो कि भाई इस दिन ये भाव ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, मुझे अपने क्लाइंट को बचाना है, तो उस हिसाब से वो Call Option और Put Option का बाइंग सेलिंग करके चीज़ों को स्टेबलाइज रखने की कोशिश करते हैं। तो ये call option, put option, future option, ये सब किसके लिए है? इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के लिए है। ये साधन असल में संस्थागत निवेशक जैसे mutual funds, pension funds, insurance company, FII, ये सब के लिए, आम आदमी के लिए नहीं है। F N O is not meant for gambling and retail investor actually. हाँ, तो आपका अगर प्रश्न होगा कि भाई ये तो सब जुआ ही है ना, सट्टा खेल रहा है, तो क्यों अलाउ किया, why this risky gambling is allowed? तो वो तो स्मॉल रिटेलर्स कर रहे हैं, बाकी this instruments are meant as insurance product for the institutional investor. और वो असल में वो उसे कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं म्यूचुअल फंड वाले, वो सब भी मैं समझा सकता हूँ, पर अपनी एग्जाम के लिए इतना भी काम करनी, हमें बेसिक एक एक दो दो लाइन में समझ आ गया वो काफ़ी है। ये बात सही है, शेयर बाजार से प्रश्न पूछ रहे हैं पर वो इतना भी बारीक जाके उसमें नहीं पूछेगा कि असल में कैसे होता है।
अब मैं आपको दो डेफिनेशन स्लाइड में दी है, उसकी मैं बात करूंगा। क्या आपको उसको रटनी है ias एग्जाम के लिए? ज़रूरत नहीं है, पर स्टेट सर्विस की तैयारी कर रहे हो तो उसमें कुछ बार वो पूछते हैं तो रट के जानी है। Call Option जो मैंने आपको समझाया वो सट्टा कब खेलना है, जब आपको लगता हो मार्केट ऊपर जाएगा। अदानी वाला मैंने जो आपको केस समझाया। Call Option की टेक्निकल डेफिनेशन है, it is the right to buy a share और asset but no obligation to buy. खरीदने का हक मिलता है पर सामने वाला गला नहीं पकड़ सकता। वो कैसे काम कर सकता है मैं आपको समझा सकता हूँ, पर और पंद्रह मिनट जाएंगे जो काम करने। स्टेट सर्विस की तैयारी का तो रट लो। Put Option कैसा है, वो ऐसा जुआ है जो आपको खेलना है जब आपको लगे मार्केट गिरने वाला है। तो put option means right to sell but no obligation to sell. वो ऐसी बात है कि म्यूचुअल फंड वाले ने इधर तीन हज़ार पे खरीदा हो और उसको बेचने का प्लान हो, लेकिन उसको डर लगता है भाई गिर जाएगा तो, तो वो अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए Put Option के खेल खेलता है। कैसे वो हम समझने नहीं बैठेंगे। हाँ, तो ये Call Option और Put Option की डेफिनेशन स्टेट सर्विस की तैयारी करनी तो रटनी है, ias के लिए इतना मुझे काम करने लगता। बेसिक आइडिया समझ आ गया वो काफ़ी। देखिए ये जो future option market है, कुछ लोग को कि भाई फ्यूचर क्या था वो तुमने बताया नहीं। देखिए फ्यूचर क्या है, प्रेजेंट एक जून को अदानी का भाव अगर तीन हज़ार है तो फ्यूचर में जो प्रिडिक्ट कर रहा हूँ कि तीन हज़ार पाँच सौ होगा, इसको हम कहते हैं फ्यूचर। उसके अलग इंस्ट्रूमेंट होते हैं लेकिन उसमें हम बहुत जा नहीं रहे। हाँ, तो ये जो फ्यूचर और ऑप्शन का मार्केट है जिसमें Call Option Put Option आया, तो ये आप किसका खरीद सकते हैं? एक तो एक एक कंपनियों का खरीदे तो हम कहें इक्विटीज़ के फ्यूचर्स, इक्विटी के ऑप्शन। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जहाँ पर शेयर्स की बाइंग सेलिंग होती है, दो हज़ार दो सौ से ज़्यादा कंपनियों के शेयर बिकते हैं, उसमें से केवल एक सौ अस्सी के आसपास कंपनियों को ही अलाउ किया है, सब कंपनियों को नहीं, क्योंकि दूसरी इतनी रिस्की हो कि पैसा डूब जाए। तो ये एक बात है। कुछ लोग कहे कि मुझे एक एक कंपनी का ऐसा नहीं खरीदना, लेकिन मुझे फिर भी सट्टा खेलना है कि पूरा शेयर बाजार ऊपर जाएगा कि नहीं। तो मान लीजिए पूरे शेयर बाजार में दो हज़ार कंपनी है, इनका मैं तीस कंपनियों का सैंपल लूँ और उससे बनेगा सेंसेक्स, तो फिर हम कहें सेंसेक्स ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है कि नहीं। उसी तरह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी है, या सिर्फ बैंकों के शेयर को हम ट्रैक करें तो बैंक निफ्टी नाम का इंडेक्स है। तो ऐसे निफ्टी और बैंक निफ्टी के भी फ्यूचर ऑप्शन के आप सट्टे खेल सकते हैं। तो हमने देखा F&O क्या है, इक्विटी डेरिवेटिव क्या है, Call Option Put Option देखा, डेरिवेटिव रिस्की क्यों है, दस में से नौ लाख का पैसा इसमें कटता है, मैंने आपको बताया। अब बात है sachetisation, deepening of the capital market and mains के लिए कंक्लूजन। Satchetisation का मतलब क्या है, क्लिनिक प्लस का शैम्पू पचास रुपये का आता है, पर गरीब आदमी खरीद नहीं सके तो उसके लिए एक एक रुपये की सैशे भी आती है। यानी कि making the product affordable for the poor, उस प्रोसेस को हम कहते हैं Satchetisation, कि बड़े डिब्बे की जगह छोटे डिब्बे में अलाउ करो। फाइनेंशियल मार्केट में, इन्वेस्टमेंट मार्केट में भी ऐसा हो रहा है।
कि जैसे किसान विकास पत्र, वो आप पोस्ट ऑफिस वगैरह से खरीद सकते हैं, उसमें आप पैसा निवेश करो, सरकार को लोन में जाए, तो उसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप कितना कर सकते हैं, हज़ार रुपये भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। मतलब अमीर भी खरीद सकता है, गरीब भी, मतलब इन्वेस्टमेंट करना चाहे हज़ार रुपये निकाल सके। तो यहाँ पर क्या Satchetisation हुआ है? जवाब है हाँ। उसी तरह सरकार को सीधा लोन में पैसा चाहिए तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी भी इशू होती है। आरबीआई का आरडेक प्लेटफॉर्म है, मोबाइल ऐप भी अभी लॉन्च किया था, उसमें ऐसा है मिनिमम दस हज़ार रुपये आप इन्वेस्ट करो तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो वो डिबेटेबल है Satchetisation है कि नहीं, मेरे हिसाब से है। अगर किसी को इन्वेस्ट करना है तो दस हज़ार रुपये तो वो निकाल सकता है। म्यूचुअल फंड सौ रुपये में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो इधर भी sachetisation has happen. Hedge fund, hedge fund एक जात के म्यूचुअल फंड ही है, लेकिन उसमें वो ज़्यादा एडवांस लेवल के ये future option, arbitration, short selling ऐसे ट्रिक्स अपनाकर ज़्यादा रिस्की गेम खेल के ज़्यादा बड़ा रिटर्न निकालने की कोशिश करते हैं। लेकिन सेबी ने पाया कि इसमें रिस्क बहुत ज़्यादा है, आम निवेशकों को जाना नहीं चाहिए, तो रोकने के लिए सेबी ने एक दीवार बना दी है। दीवार ऐसी है कि मिनिमम एक करोड़ रुपए हैं तो ही आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते। तो यहाँ मैं लिखूँ Satchetisation हैज़ नॉट हैपन, कि ये ऐसा मतलब जो भी सनसिल्क या कोई महंगी ब्रांड का शैम्पू है कि उसका बड़ा ही बोतल आता है, छोटा बोतल नहीं आता, तो गरीब आदमी नहीं खरीद सकता, इसलिए Satchetisation नॉट हैपन। उसी तरह इनवाइट्स, वो भी म्यूचुअल फंड टाइप का है, लेकिन उसमें पैसा डाला तो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में जाए, उसमें भी दस हज़ार से लेके दस लाख, वो डिपेंड करता है कौन सी कैटेगरी की इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है। तो उधर भी शायद हम कहें कि ये दस लाख का तो एक बार में कैसे आदमी निकलता, तो Satchetisation नहीं हुआ है। फ्यूचर ऑप्शन, जो अभी Call Option Put Option ये सट्टा खेलने की मैंने बात करी, उसके अंदर Satchetisation हुआ है। वो ऐसे कि धीरे धीरे करके सेबी ने ऐसे रूल आसान कर दिए हैं कि कौन फ्यूचर ऑप्शन अकाउंट खोल सकता है। फॉर एग्जांपल जीरोधा ऐप, जिसमें आप ऐसे अकाउंट खोल के ऑनलाइन गेम खेलते हैं, उसमें नियम क्या है कि गरीब आदमी भी जिसका एनुअल इनकम एक लाख बीस हज़ार का, इधर देखो ग्रॉस एनुअल इनकम एक लाख बीस हज़ार से ज़्यादा हो तो वो भी अकाउंट खोल सकता है। अब आप समझो एक लाख बीस हज़ार एनुअली मतलब महीने का दस हज़ार कमाता हो, वो आदमी भी ये खेल सकता है जिसमें हंड्रेड परसेंट लॉस की संभावना है और दस में से नौ लोग का लॉस हो रहा है, ऐसा से अभी खुद बोल रहा है, तो ये सब लोगों को इधर नहीं होना चाहिए। बट ये सब लिबरल किया गया है। अब क्यों किया गया होगा भाई? ये एक जात की ज़ीरो सम गेम है फ्यूचर ऑप्शन या शेयर मार्केट इन जनरल। आपकी जेब कटेगी तभी किसी की भरेगी, ये गरीब का पैसा कटेगा तभी जो भी इधर पंटर और बड़े प्लेयर हैं वो आपसे वो कमाएंगे ना, Call Option Put Option खरीद के बेच के। जो ब्रोकर्स हैं उनको तो मजा है जीरोधा मोतीलाल ओसवाल, क्योंकि उनको तो कमीशन मिलना ही है, आपका प्रॉफिट हो या लो वो तो लॉस हो, वो तो ट्रांजैक्शन पर आपसे कमीशन या फीस लेते हैं। ये जो finfluencers हैं वो तो अपने कोर्स बेचकर, यूट्यूब पे वीडियो बनाकर, रील्स बनाकर, टिप्स बेचकर पैसा कमाएंगे। तो इट इज़ क्रिएटिंग न्यूसेंस। इसलिए ये जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र हैं भारत के नागेश्वरन साहब, उनका ये कहा, ये कहना है कि ये जो छोटे निवेशकों को यहाँ प्रवेश दिया गया है, allowed them, we have allowed them to enter in this future option market, उस पर पुनः विचार की ज़रूरत है। We need to reconsider the sachetisation of F&O segment to safeguard the retail investors.
इसको अगर आप और सोचने बैठो निबंध या mains paper two role of pressure group में, तो सेबी ने शायद पहले ऐसा नियम रखा होगा ना कि जिसका एनुअल इनकम दस लाख रुपए है वही अकाउंट खोल सकता है, उसको गिरा के वन पॉइंट ट्वेंटी कर दिया, तो ऐसा क्यों किया है? हो सकता है यही सब प्रेशर ग्रुप्स, चाहे ये जितने भी शेयर मार्केट के खिलाड़ी हैं, ब्रोकर्स हैं, बड़ी कंपनियां हैं, B S E N S E चलाने वाले लोग हैं, शायद उन्होंने ही लॉबिंग किया हो सेबी को कि नहीं नहीं और लोगों को एंट्री करो ना तो मज़ा आए। या फिर कि सेबी इसको क्यों प्रभावी रूप से कंट्रोल नहीं कर पाए, सीधा बोल देना भाई कि दस लाख से नीचे वाला इसमें नहीं आए। तो mains पेपर टू जिसमें ये पूछा जाता है रोल ऑफ रेगुलेटरी बॉडीज़, और उसमें कई बार नेगेटिव सेंस में भी पूछा जाता है कि क्या आपको लगता है ये minority commission, human right commission, women commission ने प्रभावी रूप से काम नहीं किया, not played the role effectively, आप क्या सोचते हैं? तो ये सब सोचने लिखने की बातें। हालांकि भाषा में संयम रखना चाहिए, फिर मैंने जो ऐसा आपको बोला ऐसा आप ना लिखें एकदम खुल के, रवीश कुमार एन दी सब मोदी पार चार सौ पार, ये सब नहीं लिखना, ये तो समझाने के लिए मैंने बोला। आखिरी मुद्दे दो बचते हैं, deepening of the capital market and conclusion for the mains. उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो इकोनॉमी फॉर mains है वो mains पेपर वन में भी आती है पॉवर्टी पॉपुलेशन, mains पेपर टू में भी वेलफेयर स्कीम और पॉवर्टी हंगर और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में I M F, World Bank, W T O. Mains paper three में तो economic budgeting, infrastructure, food processing है ही, पेपर फोर में भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस है। तो इन सबको कवर करते हुए, हाँ तो मैं आपको बता रहा था पेपर वन टू थ्री फोर में इकोनॉमी जहाँ जहाँ काम किया उसको एड्रेस करने के लिए तीस घंटों की एक्सक्लूसिव लेक्चर सीरीज और साथ में उसके hand out exclusive, power point exclusive. ऐसा मेरा इकोनॉमी का कोर्स जुलाई से शुरू होगा, जुलाई अगस्त में हम निपटा देंगे। mains और निबंध दोनों में मदद और जीएस के चार पेपर में जहाँ जहाँ ज़रूरत है मदद। तो आप हल्के में मत लीजिए, चाहे mains है, निबंध है, ऑप्शनल है। चौदह हज़ार लोगों ने अगर mains लिखा तो उसमें से सिर्फ ग्यारह सौ लोग ही फाइनल जाते हैं, तो तेरह हज़ार लोग तो या तो mains या इंटरव्यू में अटक गए। तो कैजुअल एटीट्यूड ना रखें और तैयारी में मदद के लिए अनअकैडमी की तरफ से mains क्वालिटी Enrichment की ये बैच, जिसमें ना सिर्फ इकोनॉमी बल्कि history, geography, polity, ethics, essay writing, everything covered, live lecture material, mock test with evaluation at an affordable price of नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे using the coupon code, discount code mrunal dot O R G. तो ये तो हुई mains की अगर आप स्पेसिफिक तैयारी करें। जो लोग दो हज़ार पच्चीस की प्रीलिम और mains को टारगेट करें तो पहला फिफ्टीन मंथ्स का dedicated course, prelim, mains, C SAT, mains test series, सब कुछ twenty four thousand nine hundred ninety nine. और इसको भी आप ज्वाइन करें क्योंकि इसमें टेन परसेंट प्राइस हाइक होगी शायद तीस तारीख से। तो निर्णय आपको लेने हैं, आप जल्दी लीजिए क्योंकि जितना जल्दी पढ़ाई करेंगे सिलेबस रिवीजन के लिए आपको ज़्यादा समय मिले। मैं वापस आता हूँ तो मुझे दो बात करनी थी, deepening of the capital market and conclusion for mains. देखिए, हम चाहते हैं कि कंपनियों को या उद्योगपतियों को अपना आईपीओ लॉन्च करे, उसमें लोग सब्सक्राइब करें, शेयर्स खरीदें, उनको पूंजी यानी मूड़ी मिले ताकि वो अपने नए कंपनियां, फैक्ट्रियां एक्सपांड कर सकें।
चाहे कोई स्टार्टअप कंपनी है उसका आईपीओ है पेटीएम नायका, उसमें लोग आने चाहिए। तो अगर सिर्फ मिडिल क्लास या अपर मिडिल क्लास के लोग ही इसमें जा रहे हैं तो बहुत कम पैसा जाएगा ना। तो हम तो चाहते हैं गरीब लोग का सौ रुपया भी जाना चाहिए। तो ये जो पूरा capital market है जिसमें ये शेयर्स, बॉन्ड्स ये सब चल रहा है, गरीब से गरीब आदमी से भी वो पैसा चूस के ले जाना चाहिए। यानी अगर capital market एक वृक्ष है, if it is a tree, तो उसकी जो रूट्स हैं उसको और गहरा करना है, मतलब नीचे से नीचे इनकम पिरामिड के एकदम नीचे भी जो गरीब आदमी है उससे भी सौ सौ रुपये ले लो। इसलिए म्यूचुअल फंड में सौ रुपये से भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, ये सब रूल बने। तो इसके ये फ़ायदे हैं and we should encourage it. लेकिन साथ ही साथ ये भी देखना है कि ऐसी जो गलत चीज़ें हैं, ज़्यादा रिस्की हैं, जिसमें हंड्रेड परसेंट लॉस की भी संभावना हो सकती है, दस में से नौ लोग का पैसा जाता है, तो वहाँ पर इनको अलाउ नहीं करना चाहिए। capital market को डीपन तो करना है, पर ऐसे रूट भी नहीं करने हैं कि वो अननेसेसरीली लोगों का नुकसान करे, जिनको इस मार्केट की समझ नहीं है, जिनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो लॉस को एब्जॉर्ब कर सके। एंड लास्टली कंक्लूजन। कंक्लूजन में आप सोचिए कि लोग यहाँ क्यों जाते होंगे, ऐसे जोखिम वाले जुए क्यों खेलते होंगे। राइजिंग कॉस्ट ऑफ लिविंग, पढ़ाई लिखाई, इलेक्ट्रिसिटी, दूध, पेट्रोल, हर एक चीज़ महंगी हो रही है। स्टैगनेंट वेजेस, सैलरी तनख्वाह आपकी उस स्तर पर जल्दी जल्दी बढ़ नहीं रही है। तो आप अगर पैसा बैंकों में इन्वेस्ट करो, शायद चार परसेंट आपको रिटर्न दे, महंगाई जा रही है सेवन परसेंट, तो आपका तो लॉस ही होना है, पैसा उतना जल्दी बढ़ना नहीं है जितना महंगाई बढ़ रहा है। So everyone wants inflation proof returns. अब उसके लिए कुछ लोग गोल्ड में पैसा डाले, कुछ रियल एस्टेट में डाले, ये सोच के कि अगर महंगाई सात परसेंट है और गोल्ड सपोज फिफ्टीन परसेंट बढ़ जाएगा तो मैं आगे रहूँगा। और उसी जोखिम में वो लोग ये सब future option, call option, put option, जिसकी उनको सही समझ नहीं है, finfluencers के वीडियो और ये सब देख के वो फंस रहे हैं, वो भी जा रहे हैं। तो ये सबको देखते हुए सेबी ने बैलेंस करना चाहिए। बैलेंस तीन चीज़ों के अमोंग करना चाहिए। कौन सा? पहला तो फाइनेंशियल इंक्लूजन, वित्तीय समावेशन, कि गरीब से गरीब आदमी को भी इन्वेस्टमेंट के अच्छे अच्छे सारे ऑप्शन मिलने चाहिए कि वो शेयर्स हैं, बॉन्ड्स हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी, म्यूचुअल फंड, सब में थोड़ा पैसा डाल सके। ये इसलिए भी होना चाहिए because we want to deepen the capital market, ताकि कंपनियों को नई पूंजी मिले। लेकिन साथ ही साथ हमको ये भी देखना है कि रिटेल इन्वेस्टर को प्रोटेक्शन भी मिलना चाहिए, उसका पैसा डूब नहीं जाए टेन में से नौ का जो लॉस हो रहा है। तो ये सब देखते हुए मेरे हिसाब से ये जो फ्यूचर ऑप्शन मार्केट है उसके अंदर सेबी ने थोड़ा और स्टिक करना चाहिए कि फॉर एग्जांपल जिसकी एनुअल इनकम मान लीजिए दस लाख से कम है, वो लोग उसमें सीधा इन्वेस्ट ना कर सके, वो सिर्फ इनडायरेक्टली म्यूचुअल फंड के द्वारा कर सकें वगैरह वगैरह, कुछ उसमें चीज़ें सेफगार्ड लगाने की तो ज़रूरत है। खैर तो ये वीडियो था, इसके बाद और भी वीडियो आ रहे हैं। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Let's crack it.